हम अखवारे में पढ़ लेंगे इतना मर्यादा ही नाचरन हुआ है और जिस तरह से लोगों के सेंटिमेंट को हिट किया है लोगों ने हमने एक बार नहीं चार बार लालू जी का हाल दिया था एक बार यह जो अभी बना है बने हैं पी सारसा वाले मनोज्जा मनोज्जा से बात किया था एक बार एक बार हमने इन से भोला यादब से बात किया था इस बार फिर भोला यादब से बात किया था वो जब बंबई में गय थे मुंबई में गय थे पहले जा चुछ कराने अता भोला यादब वहीं थे हाल चाल हमने पूछ लिया और जब ऑपरेशन जिस दिन हुआ ऑपरेशन के बाद हमने भोला यादब को फोन किया वहीं था कहा कि आ गए हैं अब होस में आ गए हैं लीजी एक मिनट बात कर लिजे बात किया थे अब समाज को इतना मर्यादाहीन कोई बता दे हम तो साधी भी बास सब में जाते हैं और आज की बात थे उनकी पहली लड़की की साधी का उठा करके उस समय का अख़वार देख लिजे वो जो भी हुआ था उस समय उसका एक बड़ा इवेंट जैसा उसको लेकर के मीडिया में कितनी ख़बरें छपी थी और हम लोग तो अलग थे नहीं गए थे जब तक संभव हुआ है तब तक गए हैं सुसील जी नहीं गए हैं बैक्सरों समय पर गए हैं कौन नहीं गए हैं अडवानी जी गये हैं कौन नहीं जाते साथ बताइये अगर आपकी तबीयत खराब राजनेतिक उरूप से किसी के साथ मत्वेद हो सकता है लेकिन व्यक्तिगत उरूप से किसी से हमलों की व्यक्तिगत उरूप से किसी से कोई चीड़ और दुस्मनी है यह हमारी फिलिंग है या पच्छी तरह जान लेगे और सदय कभी भी कोई किसी पार्टी में रहे अगर उन से हमारा व्यक्तिगत संपर्क पुर्व से रहा है तो क्यों नहीं हाल चाल लेगा क्यों चाहेगा को लेकिन आप सोच लिए कैसी मरियादा पर पहुंच रहें लोग किस तरह का अचरन है समाज में क्या इंपक्ट पढ़ने वाला है इसका इसका मतलब तो यही है कि अब कोई बीमार पढ़े उसका हाल चाल मतलो पुद ही चाहेंगे कि स्वस्त रहें लेकिन अब कौन ले किसी से कोई बात करेगा अगर उसका मिस इंटर्परेशन होता है तो इस अब हाल तुछीज कौन करेगा आप ही लोगों से पूछ लेंगे देखने जाते ही है कि हाल चाल ठीक है ना चान लेगे मीडिया में ही जरूर कहेंगे कि भई ऐसी ऐसा वाता बरन अगर समाज का लोग बनाएंगे लोगों को मालूम नहीं है अपने पैर में लोग कुल हडी मार गए हमको हासी आ रही थी हमको आहत करेगा इतनी शक्ति है आहत करने की शक्ति नहीं है बिए कि जरूर हास्यास्पत जरूरर कमार किसी बात इस भी पापते हैं क्या करे जानता नहीं कि इन चीज़ों का समाज के लोगों पर क्या मैंपक्त पुछे में समझ रहे हैं कि आपके समर्थक ही हैं सिरफ और कास्ट दिन चलते हैं तो आप क्या सोचते अगर इस तरह की बात करिएगा तो आप अपने समर्थकों में तो बड़ा अच्छा रहिएगा लेकिन बाकी लोगों में क्या feeling होगी ऐसी कभी भी ऐसा कभी भी मर्यादा ही आचरन नहीं करना चाहिए जो लालू जी का हालचाल स्वास्त का लेने के बाद जो किया गया है और यह बिल्कुल ऐसी बात है जो पूरे समाज के वातावरन को खड़ित करने वाला है और अब कौन पूछेगा कोई किसी के बारे भाई आप जरा पता ही साथ लेकिन हम तो आप सब रहें फोर्थ पिलर वाले लोग हम आपसे भी कहेंगे कि जरा समाज को इतना मत किरने दीजिए